इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Salveo Sepno Capsule एक आहार अनुपूरक है जो समग्र स्वास्थ्य और कल्याण का समर्थन करने के लिए सामग्री का एक अनूठा मिश्रण प्रदान करता है। ये सर्दी, फ्लू और ब्रोंकाइटिस जैसे श्वसन संक्रमण के जोखिम को कम करने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने और संक्रमण और बीमारियों से लड़ने की क्षमता में सुधार करने में मदद करता है। दो, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर में जलन और सूजन को कम करने में मदद कर सकते हैं। तीन, ये श्वसन स्वास्थ्य को बेहतर बनाने और सर्दी, फ्लू और ब्रोंकाइटिस जैसे श्वसन संक्रमण के जोखिम को कम करने में मदद करता है। चार, यह अपने तनाव कम करने वाले गुणों के लिए जाना जाता है और आराम को बढ़ावा देने और चिंता को कम करने में मदद कर सकता है। पाँच, ये पाचन में सुधार, कब्ज को कम करने और आंत के स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद कर सकता है। छह, यह मुहासे, पिंपल्स और अन्य त्वचा संक्रमणों को कम करके स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है। सात, ये शरीर को ऑक्सीडेटिव तनाव और मुक्त कणों से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।